हेलो स्टुरेंट मैं श्वेता दुबे आज हम एकनॉमिक्स मैंथेट में टीचिंग मैंथेट के क्लासिफिकेशन और उसके सेलेक्शन के बारे में अध्यान करेंगे या टीचिंग मैंथेट का सेकेंड पार्ट है फर्स पार्ट आपने देखा होगा तब ये कंटिनिटी में या सेकेंड पार्ट आज हम डिसकॉस करएंगे सिखन विदि का चेहन करते समय ध्यान देने यो घिinsky बाते हैं सिक्षक विभिन कक्षाओं एवं एक ही कक्षा के विभिन वर्गों को पढ़ाता है क्याने का मतलब है डिफरेंस क्लास को पढ़ाता है और एक ही क्लास के डिफरेंस सेक्षिंज को पढ़ाता है प्रतेक समू की अपनी विशेस्थाय होती है हर क्लास का अपना मैरिट्स होता ह एक सिक्षन विधी एक समू के लिए तो अच्छी होती है तो दूसरे समू में वह effective नहीं होती है अप्रभावी सुद्ध हो जाती है इसलिए सिक्षन विधी के चैन में समू विशेश को ध्यान में रखना आवश्यक है मतलब जो भी group है जिसे आप पढ़ा रहे हो उसको ध्या में रखना आवश्यक है यहां भी देखना होगा कि विध्याले एवन समाश का परिवेश क्या environment है स्कूल का और सुसाइटी का और एक विधी के प्रयोग करने में आवश्यक सामगरी जो लगेगी और जो भी साधन उपलब्ध है या नहीं वहां उस स्कूल में यहां भी दे जाले कि आस पास की प्रकृतिक, आर्थिक एवन सामाजिक एवन सांस्कृतिक परिवेश मतलब एकनॉमिकल, सोशल, कल्चर जो परिवेश है वहां का उसको समझना होगा और देखना होगा कि इन में से किन elements, किन तत्तों का विशेवस्तु से स्वा समबंधित किया जा सकता ह मतलब अपने जो पढ़ाने वाले टेक्स्ट मटेरियल उसे कोर लेट करके बच्चों को पढ़ाया जा सकता है, सिक्षन विधी का चेहन करते समय यह जानना भी आवश्यक होता है कि विद्यार्थी कैसे सीखते हैं, विद्यार्थियों की सीखने की इक्षा, विधी, योगि जिता आदी में अंतर पाया जाता है, इन में से कुछ अंतर तो अंतर रंग होते हैं, मतलब इनिट कैपसिटी होती है लेकिन बहुत कुछ यह सीखने के कौशल पर भी निर्भर करती है, अगर हम अच्छे सिखाएंगे तो वो डैबलप हो सकती है, इसलिए सिक्षक को, अच्छे का मनन किस प्रकार करें और सीखने के लिए किस प्रकार निजी विधी का विकास करें, मतलब एक development करें कुछ methods का, जैसे हम घर में पढ़ते हैं, जो स्कूल से पढ़के आते हैं, तो हम अपना एक strategy बनाते हैं, कि हमें किस तरह से पढ़ना है, किस विधी से हम इसे घर में समझ सकते हैं, तथा अपने एकत्र किये हुए जो खोज हैं, ज्यान को किस प्रकार, मतलब उसको एक साथ समझित करना है, एक साथ उसे समगर करना है, सिक्षक को या बात ध्यान में रखनी चाहिए कि बालक काम करके और स्वयम खोज करके बहतर दंग से सीख सकता है, ना कि तत्यात्मक ज्यान को निश्क्री रूप से प्राप्त करके, मतलब गर उन्हें कुछ हम एक्टिविटीज कुछ प्रोजेक्ट देंगे तो वो ज़्यादा अच्छे से सीख पाएंगे, इसी खोज की और प्रवित करने वाली क्रियात्मक और स्रजनात्मक प्रक्रिया मतलब एक्टिविटी वेस और क्रियेटिव प्रोसेस भी बच्चों में रुची उत्पन करती है, उसे आनंद मिलता है और उसका ध्यान तुरंत आकरशित होता है, सीखने की सितियों की योजना बनाते समय, सिक्षक को सीखने के कुछ सिध्धानतों को सीखने के जो सिध्ध साविंग, सीखने का वातावरन, समस्या समधान से संबंदित जो सामगरिया है वा साधन उपलब्द होने चाहिए, भावनात्मक सहयोग, इमोशनल सपोर्ट सिक्षक विद्यार्थियों को सिखाते समय दे, विद्यार्थी ऐसे निशकर्स पर पहुंचे जो कि उसे संतोष् विशेवस्तु और इसकी संदशना के अनुसार ही सिक्षन वीद्यों का चैन करना चाहिए, अर्शास में वरनात्मक अत्वा विशलिष्नात्मक पहलू, अर्शास की सखाएं हैं जैसे बैक्रो एक्नॉमिक्स है, माइक्रो एक्नॉमिक्स है, से सम्बंदित विभिन अपनाना होगा डिस्क्रिप्टिव आस्पेक्ट से अनुसार विशेवस्तु भी चैन करनी होगी मतलब सेकेंडरी लेवर और हैर सेकेंडरी लेवर में जो असासर के जो हमने अब्जेक्टिव डिसाइड किये हैं उनके अनुसारी हमें मटेरियल्स भी सलेट करना होगा उद्देश और मटेरियल्स सलेट करना होगा इनके संदर में वीधियों को भी हमें तै करना होगा कि हमें किन वीधियों का प्रयोग करना है इस विशेवस्तु को पढ़ाने के लिए अंत में स्वयम सिक्षक उसका व्यक्तित वह बहुत एक चमता ज्यान उसके विशेश कौशल सीमाय भी वीधियों के चैन को प्रभावित करती है मतलब इसका तीचर का प्रस् publishers है उसका नॉलेज एक है उसके इंदलक्शवल कैपेसिटीज है उसके skills है उसके limitations वोभी वीधियों को selection में परभावशाली होती है कोई भी दो सिक्षक एक तरह के नहीं होते जो विधी एक सिक्षक के लिए उप्युक्त होती है दूसरे के लिए वही उप्युक्त होती है सिक्षक की अपनी सिक्षण शैली होती है हर टीचर का अपना teaching style होता है अच्छा हो यदि इसमें flexibility हो और अनुकूलन हो जिससे कि सीतियों के इनुसा उचित वीधियों का प्रयोग सिख्षक कर सके कहने का दाद पर है कि टीशर ने लसन प्लान बनाया उसने पहले से प्री स्ट्राटेजी बना ली कि इस क्लास को हमें इस विधी के द्वारा पढ़ाना है पर जब वो क्लास में गया उस समय वो बच्चों को जान रहा है बहुत अच्छे से कि उनका क्या लेबल है फिर भी ऐसी कुछ परिसिती आगे कि बच्चे उस मैथर्ट से नहीं सीख रहे हैं तो टीचर को तुरंट अपने मैथर्ट ने फ्लेक्सिबिलिटी लाके कुछ डिफरेंट मैथर्ट का यूज करना होगा इलस्ट्रेशन विध एक्जाम्पल्स हुआ या फिर उससे रिलेटेड श्टोरी टेलिंग हुआ कुछ उनको श्टोरी बदाके या फिर उसमें हमने कुछ श्रोत विधी का प्रयोग कर लिया मतलब बहुत साई डिफरेंस मैथर्ड है उसके अनुसार हमने उसका उप्योग करना है जिससे की में हमारा जो मकसद है कि बच्चों को वह लेसन ठीक से समझ में आए वह important है जिसे हम achieve कर सकते हैं थैंक यू आप इसके third part को जरूर देखिएगा जिसमें हम classifications का अध्यान करेंगे methods and classification of teaching methods का अध्यान करेंगे